लघुगणकीय अवकलन या लॉगरिदमिक डिफरेंशिएशन, ऐसे फलन जिसका कि हमें अवकलन ज्ञात करना हो। पहली स्थिति यदि दो या दो से अधिक फलन गुणा के रूप में दिए गए हो। दूसरी स्थिति जब फलन भाग के रूप में दिया गया हो या एक फलन फलनीय घात के रूप में दिया गया हो। तो इन तीनों स्थितियों में हम लघुगणकीय अवकलन का उपयोग करते हैं, जिसमें फलन के दोनों ओर लॉग अप्लाई कर देते हैं और उसके बाद दिए गए या उसके बाद प्राप्त फलन का अवकलन करना हमारे लिए आसान हो जाता है। तो लघुगणक को लेकर अवकलन की क्रिया लघुगणकीय अवकलन कहलाता है। आइए हम देखते हैं कि y equal to f of x और ये f of x के पावर में यदि एक और फलन f of x है तो इसका अवकलन किस प्रकार ज्ञात करेंगे। तो y equal to f of x का पावर f of x है, फलन के दोनों पक्षों में हम log अप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा log y equal to log f of x का पावर f of x। जैसा कि आप जानते हैं कि log m का पावर n हो तो n पहले आ जाता है, अर्थात log m का power n equal to n log m हमें प्राप्त होता है। तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा log y equal to f of x into log of f of x। अब दोनों पक्षों का अवकलन हम x के सापेक्ष कर सकते हैं।
Y equal to f of x दिया गया है और इसके घात में भी f of x है।
तो प्रश्न यह है कि y equal to f of x का पावर f of x का अवकलज ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के लिए हम दोनों पक्षों में पहले log अप्लाई करते हैं, तो मिल जाएगा log y equal to log f of x और इसका पावर है f of x। जैसा कि आपको पता है कि log of m का पावर n इस प्रकार हो तो जो घात में संख्या वो log के पहले आ जाती है। तो इस प्रकार इस नियम का उपयोग करते हुए हम लिख सकते हैं f of x into log of f of x। अब मान करके चलते हैं कि ये जो है ये समीकरण एक है। Y log y equal to f of x into log f of x। x के सापेक्ष दोनों पक्षों का अवकलन करने पर तो log y का अवकलन होता है वन बाई वाई और फिर y का अवकलन मिल जाएगा dy by D x. इसी तरीके से ये दो अलग-अलग फलनों का गुणनफल है। तो पहला फलन एज इट इज लिखेंगे, दूसरे फलन का अवकलन लिखेंगे।
फिर दूसरा फलन हम एज it is लिखेंगे और पहले फलन का अवकलन लिखेंगे। तो यहाँ से है one by y d y by d x equal to ये है f of x, log x का होता है वन बाई एक्स और एक्स के स्थान पर है एफ ऑफ एक्स, तो ये मिल जाएगा one by f of x, और चूंकि एक्स के स्थान पर एफ ऑफ एक्स है इसलिए उसका पुनः अवकलन होगा, तो उसे हम लिखेंगे f dash x plus log f of x और एफ एक्स का अवकलन एफ डैश एक्स मिल जाएगा। अब देखिए ये पद कैंसिल हो जाएगा और ये जो y है इसका हम तिर्यक गुणा कर देंगे, तो d y by d x equal to y into ये पद कैंसिल हो गया और ये है एफ डैश एक्स प्लस ये है अगेन एफ डैश एक्स और फिर log of f of x. इन दोनों पदों से यदि आप एफ डैश एक्स कॉमन निकालना चाहें तो हम कॉमन या उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं। तो ये f dash x then bracket में आ जाएगा one plus log of f of x. अब y के स्थान पर जो मान हमें मिला था वह मान रख देते हैं, तो हमें मिल जाएगा d y by d x equal to f of x का power f of x into f dash x into one plus log of f of x. तो ये दिए गए फलन y equal to f of x का पावर एफ ऑफ एक्स का अवकलन है, जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है फलन log x का पावर log x, इसका अवकलन कीजिए। तो पहले हम ये मान करके चलेंगे कि जो दिया गया फलन है ये y के बराबर है, ये दिया गया है log x का पावर log x। इस प्रकार के पद, इस प्रकार के फलन जिसमें फलन के घात में एक दूसरा फलन होता है, इसके लिए हम लॉगरिथमिक DIFFERENTIATION या लघुगणकीय अवकलन का उपयोग करते हैं। दोनों पक्षों में log अप्लाई करेंगे, मिल जाएगा log y equal to log of this term log x whole power log x। जैसा कि आप नियम जानते हैं कि log m का पावर n हो तो n log m मिलता है, तो इस प्रकार ये जो log x है ये पहले आ जाएगा log y equal to log x into then log of log x। अब देखिए ये पद और ये पद दोनों अलग-अलग पद गुणा के रूप में आ चुके हैं। अब दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर, तो पहली बात यह कि log y का अवकलन log y का मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन d y by d x. ये लेफ़्ट हैंड साइड का हमने अवकलन कर लिया। अब पहले पद को हम एज it is लिखेंगे, दूसरे पद का अवकलन और दूसरे पद को एज it is लिखेंगे और पहले पद का अवकलन। ये दो फलनों के गुणनफल का अवकलन ज्ञात करने की के सूत्र से ये इस तरीके से आ चुका है। तो ये आपको मिल जाएगा one by y d y by d x equal to, तो पहला है लॉग एक्स। अब देखिए लॉग ऑफ़ लॉग एक्स, तो पहले इस पूरे पद को हम t मान करके चलते हैं या यही मान के चले कि ये पूरा पद x है। तो लॉग लॉग एक्स का अवकलन वन बाई एक्स और x के स्थान पर है लॉग एक्स। अब फिर से d by d x of log x होगा। इसी प्रकार ये log of log of x और log x का अवकलन वन बाई एक्स, इसको सॉल्व करते हैं। log x और log x cancel हो गया और log x का अवकलन x के सापेक्ष तो मिल गया वन बाई एक्स और फिर प्लस ये log of log x upon x। इन दोनों पदों से आप वन बाई एक्स को उभयनिष्ठ ले सकते हैं। ये one plus log of log of x, ये हमें मिल रहा है one by y d y by d x और हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया d y by d x, तो ये हमें मिल जाएगा d y by d x equal to y into this पद, y into this term, ये वन बाई एक्स और फिर one plus log of log of x, या फिर इसे आप लिख सकते हैं d y by d x equal to y by x और y के स्थान पर हम उस पूरे पद को लिख देते हैं, तो ये आपको मिल जाएगा log x का power log x upon x into one plus log of log of x, और यही वो मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया है कॉट का पावर कॉट एक्स, इसका हमें अवकलन ज्ञात करना है। पुनः यह मान करके चलेंगे जो दिया गया फलन है ये y ही है कॉट एक्स और इसका पावर है कॉट एक्स। इस प्रकार के फलन या प्रश्न जिसमें फलन के घात में एक दूसरा फलन हो, लघुगणकीय अवकलन का उपयोग करते हैं और दोनों पक्षों पर हम लॉग लगा देते हैं। तो ये log y equal to log of cot x का पावर कॉट एक्स। पुनः आपको पता है कि log of m का power n equal to log n log m होता है, उस सूत्र का उपयोग करेंगे और आपको मिल जाएगा log y equal to cot x into log of cot x. ये जो घात में फलन था यह गुणा के रूप में आ गया है। अब दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर, तो log y का करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा dy by D x. अब देखिए पहले पद को एज it is रहने दीजिए, दूसरे पद का अवकलन कीजिए, फिर दूसरे पद को एज it is रहने दीजिए और पहले पद का अवकलन कीजिए। तो यहाँ से आपको मिल रहा है one by y d y by d x और ये cot x, log of cot x, तो log x का अवकलन होता है वन बाई एक्स और x के स्थान पर है यहाँ पर cot x, तो ये मिल जाएगा वन बाई कॉट एक्स। अब x के स्थान पर cot x था तो फिर उसका अवकलन हम गुणा के रूप में लिखेंगे d by d x of cot x plus पुनः ये log of cot x है, cot x का अवकलन माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, तो यहाँ से आप लिखेंगे माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, ये गुणा के रूप में है। ये cot x और ये cot x कैंसिल हो जाएगा और ये one by y d y by d x equal to cot x का अवकलन माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, तो ये आ गया माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स और यहाँ से भी गुणा करके ये पद आएगा माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स और फिर ये लॉग ऑफ कॉट एक्स। अब इस y को उधर गुणा कर देते हैं और इन दोनों पदों से हम माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स को भी उभयनिष्ठ ले सकते हैं। तो चलिए माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स को हमने उभयनिष्ठ लिया, यहाँ आएगा एक और यहाँ आएगा log of cot x. Y को उधर पक्षांतर कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा dy by d x equal to y into cosec square x into one plus log of cot x. Y के स्थान पर cot x का पावर cot x पुट कर देंगे तो ये आपको मिल जाएगा dy by d x equal to minus cot x का power cot x into cosec square x into one plus log of cot x. ये वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है निम्नलिखित फलनों का x के सापेक्ष अवकलन कीजिए और फलन है x का पावर sin x।
माना y equal to x का पावर sin x। पुनः देखिए फलन के घात में एक दूसरा फलन है, तो इस प्रकार के जितने भी प्रश्न होते हैं इसमें हम लघुगणकीय अवकलन का अनुप्रयोग करते हैं, अर्थात दोनों पदों पर पहले हम लॉग अप्लाई कर देते हैं दोनों पक्षों पर, तो ये मिल जाएगा log y equal to log of x का पावर sin x। और जैसा कि आपको नियम पता है कि log m का power n equal to n log m। अब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे, लेकिन इसके पहले इस नियम को अप्लाई करेंगे तो ये मिल जाएगा log y equal to sin x into sin x into ये log x। अब दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो log y का मिल जाएगा वन बाई वाई और y का अवकलन dy by D x. इसी प्रकार पहले sin x को एज it is रहने देते हैं, दूसरे फलन का हम अवकलन लिखेंगे और फिर प्लस के बाद दूसरा फलन एज it is रहेगा और पहले फलन का हम अवकलन लिखेंगे। तो ये आपको मिल गया one by y d y by d x equal to sine x और लॉग एक्स का मिल जाएगा वन बाई एक्स और फिर ये पद लॉग एक्स साइन एक्स का अवकलन cos x. D y by d x चाहिए, यहाँ से y का पक्षांतर कर देते हैं तो d y by d x equal to y into ये है sine x upon x plus log x into cos x. Y के स्थान पर पुनः x का पावर साइन एक्स पुट कर देते हैं तो हमें जो चाहिए वो मिल जाएगा d y by d x equal to x का पावर ये है साइन एक्स और फिर ये पूरा पद sine x upon x plus log x into cos x, और यही वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। दूसरा प्रश्न है कि y equal to f of x और फिर इसका पावर यदि जी एक्स मिले तो इस फलन का अवकलन ज्ञात करना है हमें, अर्थात दिए गए फलन का x के सापेक्ष अवकलन करना है। तो इस प्रकार के प्रश्नों में हम जानते हैं कि लॉग फलन अप्लाई कर देते हैं बोथ साइड में, तो ये मिल जाएगा log y equal to log of f of x का पावर जी ऑफ एक्स। तो ये जो जी ऑफ एक्स है ये लॉग फलन फंक्शन के पहले आ जाएगा और कुछ इस तरीके से आपको प्राप्त होगा। अब मान करके चलते हैं कि ये समीकरण एक है। समीकरण एक का दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो log y, log y का अवकलन करेंगे मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन करेंगे मिल जाएगा dy by D x. अब दो फलनों का गुणनफल है तो पहला फलन एज it is रहेगा, दूसरे फलन का हम अवकलन लिखेंगे प्लस दूसरे फलन को हम एज it is लिखेंगे, पहले फलन का अवकलन करेंगे। तो यहाँ से ये one by y d y by d x equal to g of x, log x का अवकलन होता है वन बाई एक्स, तो यहाँ पर x के स्थान पर है एफ डैश एक्स। अब x के स्थान पर एफ ऑफ एक्स है, इस वजह से इसका पुनः अवकलन करेंगे तो इसे हम डायरेक्टली एफ डैश एक्स भी लिख सकते हैं। और फिर ये log f of x और जी एक्स का अवकलन कर रहे हैं x के सापेक्ष, तो इसे हम लिखेंगे जी डैश एक्स। तो यहाँ से हम d y by d x calculate कर सकते हैं, y का हम तिर्यक गुणा कर देते हैं और आपको यहाँ से मिल जाएगा g x upon f of x और ये है f dash x plus g dash x into log of f of x. अब y का जो मान हमें दिया गया था वही हम रख देते हैं, तो मिल जाएगा d y by d x equal to f of x का power g of x into g x into f dash x upon f of x plus g dash x into log of f of x, और यही हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। इसमें अगला प्रश्न दिया गया है साइन एक्स का पावर लॉग एक्स। पुनः यह मान करके चलेंगे कि जो दिया गया फलन है यह y के बराबर है। साइन का पावर, साइन एक्स का पावर है लॉग एक्स। दोनों फलनों पर या दोनों पक्षों पर लॉग अप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा log y equal to log of ये साइन एक्स और इसके पावर में है लॉग एक्स। तो जैसा कि आपको पता है लॉग का नियम, लॉग एम का power n equal to n log m, इस नियम से हम इसे लिख पाएंगे लॉग y इक्वल टू ये लॉग एक्स पहले आ जाएगा, फिर into log of sine x. अब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे x के सापेक्ष, तो लॉग y का मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का d y by d x. अब फिर पहले फलन को एज it is रहने दीजिए, दूसरे फलन का अवकलन करते हैं इस प्रकार, और फिर दूसरे फलन को एज it is रहने दीजिए, पहले फलन का अवकलन करते हैं।
तो यहाँ से आपको मिल जाएगा one by y d y by d x equal to log x. अब यहाँ पर पूरे x के स्थान पर है साइन x, तो log x का अवकलन मिलता है वन बाई एक्स, तो आपको मिल जाएगा वन बाई साइन एक्स। अब x के स्थान पर साइन x था इसलिए इसलिए पुनः इसका अवकलन करेंगे d by d x of sine x, फिर plus log of sine x और log x का अवकलन one by x, then d y by d x equal to y का गुणा इस तरफ कर देते हैं, साइन एक्स का अवकलन करेंगे आपको मिल जाएगा कॉस एक्स, तो ये आपका log x cos x by sine x, फिर प्लस, तो ये log of sine x और ये upon x, cos x upon sine x करेंगे तो मिल जाएगा कॉट एक्स और y के स्थान पर यह मान रख देते हैं, तो आपको मिल जाएगा d y by d x equal to sine x का power log x into log x into cot x plus log of sine x upon x. तो ये वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था, दिए गए फलन का अवकलन। अगला फलन दिया गया है tan x का पावर log x, पुनः यह मान करके चलेंगे कि ये y के बराबर है, tan x का पावर है log x, दोनों पक्षों पर log apply करेंगे तो आपको मिल जाएगा log y equal to log of tan x का पावर log x, ये आपको मिल जाएगा log y equal to, ये जो log x है ये मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में आ जाएगा, फिर into log of tan x। अब दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं तो ये log y का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन d y by d x. अब पहले पद को एज it is रहने देते हैं, दूसरे पद का अवकलन लिखते हैं, तो ये d y by d x of log of tan x, फिर प्लस दूसरे पद को एज it is रहने देते हैं और पहले पद का अवकलन लिखते हैं d by d x of log x. अब ये है one by y d y by d x equal to ये log x, log x का अवकलन होता है वन बाई एक्स, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा वन बाई टेन एक्स और x के स्थान पर टेन एक्स है इसलिए उसका अवकलन करके हम गुणा करेंगे। फिर ये आपको मिल गया log of tan x और log x का अवकलन वन बाई एक्स।
अब y का गुणा राइट साइड पर कर देते हैं तो मिल जाएगा dy by d x equal to y into ये है आपका log x और ये डिनोमिनेटर में tan x, tan x का अवकलन sec square x, फिर प्लस ये log of tan x upon x। इसे और सॉल्व करके लिखना चाहें तो लिख सकते हैं one plus tan square theta equal to sec square theta, उस फॉर्म में भी इसे कन्वर्ट किया जा सकता है। और अब y का मान रख देते हैं तो मिल जाएगा dy by d x equal to tan x का power log x into this whole term, ये मिल गया log x upon tan x into sec square x plus log of tan x upon x। तो ये वह मान है जो हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। या इसे आप चाहें तो साइन और कॉस में भी कन्वर्ट करके लिख सकते हैं, वो कुछ इस तरीके से d y by d x equal to tan x का पावर है log x और फिर मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में है ये log x, tan x को आप लिख सकते हैं sine x upon cos x, तो ये cos x numerator में चला जाएगा और sec square x को आप लिख सकते हैं cos square x। तो इसको जब सॉल्व करेंगे cos square x, cos x upon cos square x को, तो डिनोमिनेटर में cos x बचेगा, तो इसे हम लिख सकते हैं डायरेक्टली कुछ इस तरीके से, और फिर प्लस ये टर्म को और सिंप्लीफाई नहीं किया जा सकता तो ये log of tan x upon x यही रहेगा। तो या तो ये लिखिए या तो फिर ये लिखिए, दोनों एक ही आंसर है। इसको हल्का सा हमने थोड़ा और सॉल्व किया तो इस तरीके से सिंप्लीफाई हो गया। अगला फलन दिया गया है कॉट स्क्वायर एक्स का पावर वन बाई एक्स। दिए गए फलन को हम y मान करके चलते हैं, माना y equal to cot square x और होल पावर है वन बाई एक्स। अब इसे दो तरीके से हल कर सकते हैं कि पावर में अगर है तो इसका डायरेक्ट मतलब ये है कि कॉट एक्स और ये जो पावर है इसके साथ में गुणा हो जाएगा और ये टू का पावर एक्स आ जाएगा। दोनों पक्षों पर हम लॉग अप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा log y equal to log of cot x का पावर टू बाई एक्स, और जैसा कि आप जानते हैं कि लॉग m का power n equal to n log m, इस रूल से आपको मिल जाएगा log y equal to two by x log of cot x. अब दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं, वन लॉग y का मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का d y by d x. अब ये टू बाई एक्स को एज it is रहने देते हैं, दूसरे पद का अवकलन करते हैं तो ये d by d x of log of cot x, फिर लॉग ऑफ कॉट एक्स को एज it is रखते हैं, d by d x करते हैं टू बाई एक्स का, तो ये आपको मिल गया one by y d y by d x equal to ये two by x. Log x का अवकलन मिलता है वन बाई एक्स, तो ये वन बाई कॉट एक्स, क्योंकि एक्स के स्थान पर कॉट एक्स है, तो अब d by d x of लिखना पड़ेगा कॉट एक्स, क्योंकि एक्स के स्थान पर कॉट एक्स था, इसलिए उसका अवकलन करके हम यहाँ पर गुणा करेंगे, plus log of cot x और टू तो कांस्टेंट है, इसे बाहर लिखते हैं, और one by x, one by x is basically x का पावर माइनस वन, इसका अवकलन करेंगे तो कांस्टेंट टर्म पहले सामने आता है और फिर x का पावर में माइनस वन माइनस वन करेंगे तो मिल जाएगा माइनस एक्स का पावर माइनस टू, या फिर इसे लिखा जा सकता है minus one upon x square, तो ये आपको मिल जाएगा minus one upon x square. Then ये मिलेगा d y by d x equal to y into, ये तो टू बाई एक्स ही है, कॉट एक्स को वन बाई कॉट एक्स को हम टेन एक्स भी लिख सकते हैं, और कॉट एक्स का अवकलन करने पर मिल जाएगा माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, तो ये माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स और फिर ये माइनस साइन आगे आ जाएगा टू लॉग कॉट एक्स और ये अपॉन में है x square. D y by d x, x y के स्थान पर हमें जो पद दिया गया था ये cot square x whole power one by x इसे लिखते हैं, और फिर इसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिल जाएगा माइनस टू टेन एक्स और cosec square x upon x, और फिर ये minus two log of cot x upon x square. चाहें तो टेन को साइन और कॉस और कोसेक को साइन के टर्म में लिख करके आगे सॉल्व कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ तक भी अगर आप सॉल्व करते हैं तो ये हमारा सॉल्यूशन हमें मिल चुका है जो कि ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला फलन दिया गया है टेन का पावर टेन और फिर उसके पावर में है एक्स। माना y इक्वल टू टेन का पावर टेन और इसका पावर है x, तो इसका मतलब ये कि यहाँ पर हमें पुनः लघुगणकीय अवकलन का उपयोग करना पड़ेगा। दोनों पक्षों में लॉग अप्लाई करते हैं तो ये मिल जाएगा log y equal to ten का पावर टेन का पावर x, तो ये जो पूरा पद है ये सामने आ जाएगा टेन का पावर x और फिर ये log ten. अब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो log y का अवकलन वन बाई वाई और फिर y का अवकलन dy by D x. देखिए log ten तो कांस्टेंट टर्म है, इसका अवकलन नहीं होगा। D by d x of ten का power x. Right hand side का अवकलन करते हैं तो पहले पद का यदि अवकलन करेंगे d by d x of ten का power x into log ten, क्योंकि log ten तो कांस्टेंट है। अब देखिए टेन का पावर x है, टेन का पावर x, इसको मान करके चलते हैं कि ये t के बराबर है। दोनों पक्षों में जब हम अप्लाई करेंगे log तो ये मिल जाएगा log t equal to x log ten. दोनों पक्षों का अवकलन t के सापेक्ष करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा वन बाई टी और d t by d x. इसी तरीके से log ten तो कांस्टेंट हो गया, इसका अवकलन आपको मिल जाएगा एक, तो ये आपको मिल गया log ten. अब t के स्थान पर इस मान को रख दीजिए तो ये d t by d x equal to और t का हमने गुणा कर दिया तो ये टेन का पावर x और आपको मिल गया टेन का पावर x और फिर ये log ten. और हमें यही ज्ञात करना था कि d by d x of t, t का अर्थात है टेन का पावर x, तो टेन का पावर x का अवकलन आपको मिल गया टेन का power x into log ten. तो ये मान हम यहाँ पर रख देते हैं, तो ये मिल गया टेन का पावर x log ten और फिर ये अगेन log ten, ये है one by y d y by d x. यहाँ से आपको मिल जाएगा d y by d x equal to y into this term ten का power x into log ten into log ten. So यहाँ से मिल गया हमें d y by d x equal to y, that means ten का पावर टेन का पावर x इंटू टेन का power x into log ten into log ten. और इसे यदि हम और सरल करके लिखना चाहें तो लिख सकते हैं d y by d x equal to ten का पावर टेन का पावर एक्स इंटू ये टेन का पावर एक्स और ये है लॉग टेन का स्क्वायर। तो ये वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है x square sine x then whole power one by x. तो यहाँ पर भी हम यह मान करके चलेंगे कि जो दिया गया फलन है ये y के बराबर है, ये है x square sine x whole power one by x. दोनों पक्षों में लॉग अप्लाई करेंगे तो ये मिल जाएगा log y equal to log of x square sine x whole power one by x, ये log y equal to one by x जो है ये प्रोडक्ट के फॉर्म में आ जाएगा और फिर log of x square sine x. दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करेंगे तो log y का मिल जाएगा वन बाई वाई और फिर y का अवकलन d y by d x. अब पहले फलन को इसी तरीके से लिखते हैं, दूसरे फलन का हम अवकलन पहले लिखेंगे और फिर दूसरे फलन को एज it is रखते हैं और पहले फलन का अवकलन लिखते हैं। तो d by d x of one by x. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा, यहाँ से हमें मिलेगा one by y d y by d x equal to ये है one by x. Log x का अवकलन वन बाई एक्स होता है तो यहाँ पर x के स्थान पर ये पूरा पद है तो ये एक्स स्क्वायर साइन एक्स, लेकिन x के स्थान पर साइन स्क्वायर, x के स्थान पर एक्स स्क्वायर साइन एक्स है तो इसका अवकलन हम यहाँ पर लिखेंगे। Plus log of x square sine x और वन बाई एक्स का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा minus one by x square. अब आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ से d y by d x लेते हैं, y जो है इस तरफ गुणा के फॉर्म में आ जाएगा और x और x का गुणा होगा x cube मिल जाएगा और ये sine x. X square sine x दो अलग अलग पदों का गुणनफल है तो डायरेक्टली हम लिख सकते हैं। पहली बात यह कि एक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू एक्स और साइन एक्स प्रोडक्ट के फॉर्म में, फिर एक्स स्क्वायर साइन एक्स का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा कॉस एक्स, तो ये हो गया कॉस एक्स। फिर ये पूरे अपॉन में है plus log of x square sine x, यदि चाहें तो माइनस वन को मल्टीप्लाई करके यहाँ माइनस साइन लगा देते हैं और ये आपका एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से d y by d x हमें मिल रहा है, y का मान रख देते हैं, ये है x square sine x whole power one by x और फिर ये पूरा पद, तो ये है two x sine x plus x square cos x upon x cube sine x minus log of x square sine x upon x square. यदि हम चाहें तो दोनों का लघुत्तम समापवर्त्य बराबर करके आगे सरल कर सकते हैं। तो ये अगर करना चाहें तो आप लिखेंगे d y by d x equal to x square sine x whole power one by x, then दोनों का लघुत्तम समापवर्त्य एक्स क्यूब साइन एक्स, ये है two x sine x plus x square cos x, फिर माइनस इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा x sine x का, तो ये x sine x और फिर log of x square sine x. तो ये दिए गए फलन का अवकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है कि फलन का x के सापेक्ष अवकलन कीजिए। ये one plus one by x का पावर x plus x का पावर है one plus one by x. तो मान करके चलते हैं कि ये जो दिया गया है यह y के बराबर है। माना दिया गया फलन one plus one by x का पावर x plus x का power one plus one by x equal to y one plus y two है। पहला पद जो है ये वाई वन है और दूसरा पद जो है ये वाई टू है। दोनों का अवकलन करना है तो दोनों का पहले अलग अलग अवकलन कर लेते हैं और फिर लास्ट में ले जा करके ऐड कर देंगे। तो मान के चलते हैं कि समीकरण एक है, y equal to this. अब y one equal to है one plus one by x whole power x. अब दोनों पक्षों में अब इस फलन का अवकलन करने के लिए एक फलन के घात में दूसरा फलन है चर घातांकी। अब देख सकते हैं कि दिए गए फलन के घात में एक दूसरा फलन है, तो इसके लिए हम लघुगणकीय अवकलन का उपयोग करते हैं और दोनों पक्षों में पहले हम लॉग अप्लाई करते हैं। तो log y one equal to log one plus one by x whole power x, तो ये जो घात वाला पद है सामने आ जाता है। तो इस प्रकार आपको मिल जाएगा log y one equal to x into log of one plus one by x. अब हम दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष कर सकते हैं। तो y log of y one, log y का हो जाएगा वन बाई वाई वन और फिर d y one by d x. अब देखिए ये दो अलग अलग फलनों का गुणनफल है। पहले फलन का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा एक और दूसरा फलन एज it is रहेगा, और फिर पहले फलन को एज it is रखोगे और दूसरे फलन का अवकलन करेंगे अर्थात d by d x of log of one plus one by x. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा ये log one plus one by x plus x. Log this का अवकलन करेंगे इस फलन का तो ये वन बाई में आ जाएगा, तो one by one plus one by x, और फिर इस फलन का अवकलन करेंगे d by d x of one plus one by x, तो ये log one plus one by x plus x. यदि इसे चाहें तो हम और सरल कर सकते हैं।
या फिर one plus one by x ही रहने देते हैं। अब इसका अवकलन करेंगे एक का तो मिल जाएगा शून्य, और एक बटे एक्स का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा ऋण एक बटे एक्स का घात दो। ये है log one plus one by x, zero के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो और x के साथ इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस साइन आ जाएगा और x जो है ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा और फिर ये पद one plus one by x, ये है log one plus one by x minus, इसे सरल करेंगे तो यहाँ पर लघुत्तम समापवर्त x मिलेगा, ये अंश में चला जाएगा और अंश का और ये हर का x cancel हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा x plus one. ये है one by y one into d y one by d x. हमें ज्ञात करना है d y one by d x, तो वाई वन का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो y one into log of one plus one by x और minus one by x plus one. अब चाहें तो वाई वन का मान हम रख सकते हैं, वाई वन का मान ये प्राप्त हुआ, वाई वन का मान ये दिया गया था one plus one by x whole power x into this term, this is log one plus one by x फिर minus one upon x plus one. मान करके चलते हैं कि ये दूसरा समीकरण है। यहाँ से हमें डी वाई वन मिल चुका है, d y one by d x मिल चुका है। अब हम d y two by d x ये ज्ञात करेंगे, तो लिख सकते हैं कि पुनः y two equal to x का power one plus one by x. इसमें भी हम लघुगणकीय अवकलन का उपयोग करेंगे क्योंकि फलन के घात में एक दूसरा फलन है। दोनों तरफ हम लॉग अप्लाई करते हैं तो मिल जाएगा log y two equal to log of x power है one plus one by x, तो ये जो घात में पद है वो सामने आ जाएगा equal to one plus one by x into log x. अब दोनों पक्षों का अवकलन हम कर सकते हैं, तो लॉग वाई टू का अवकलन करेंगे तो वन बाई वाई टू और फिर वाई टू का अवकलन करेंगे तो d y two by d x equal to, ये दो अलग अलग फलनों का गुणनफल है। पहले फलन को हम एज it is रखते हैं one plus one by x, दूसरे फलन का अवकलन और दूसरे फलन को हम एज it is रखते हैं और पहले फलन का अवकलन one plus one by x. इसको सॉल्व करेंगे, इसका एलसीएम आएगा x और ये X plus one log x का अवकलन वन बाई एक्स, ये है लॉग एक्स, एक अचर राशि है, इसका अवकलन शून्य, एक बटे एक्स, इसका अवकलन करेंगे ऋण एक बटे एक्स का घात दो, ये हमें मिलेगा। तो ये मान हमें जो प्राप्त हो रहा है ये one by y two d y two by d x का मान है। यहाँ से हम यदि ज्ञात करना चाहें d y two by d x, तो ये वाई टू का मल्टीप्लाई इधर करना पड़ेगा राइट साइड पर, और वाई टू का जो मान है हमने माना है ये मान, वाई टू का मान दिया गया है, अर्थात ये मान को हम यहाँ पर लिखेंगे x इंटू एक्स का power one plus one by x ये है, और इन पूरे पदों के साथ इसका गुणा। तो ये है x प्लस वन अपॉन, चाहे तो हम एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, और फिर ये लॉग x, एक काम करते हैं ये माइनस वाले टर्म को लॉग के पहले लिखते हैं, तो इसे हम लिखेंगे minus one upon x square और ये है लॉग एक्स, और चाहे तो दोनों का लघुत्तम समापवर्त समान है, और भी सरल कर सकते हैं आगे, x का power one plus one by x और फिर ये है x square, x plus one minus log x. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण तीन है। तो y equal to y one plus y two है, तो हम लिख सकते हैं d y by d x equal to d y one plus d y one by d x plus d y two by d x. तो ये d y one by d x की वैल्यू है समीकरण दो, और ये समीकरण तीन की वैल्यू है, दोनों को हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। तो हमें मिल जाएगा d y by d x equal to this term, this is one plus one by x whole power x into log of one plus one by x minus one by one x plus one, और फिर ये टर्म प्लस एक्स का पावर है one plus one by x, then into में है ये पूरा term, this is x plus one minus log x upon x square upon x square. तो ये वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। इसमें अगला फलन दिया गया है x का power sine x plus sine x का पावर है x। तो इसका अवकलन हमें x के सापेक्ष करना है, तो हम ये मान करके चलते हैं कि माना y इक्वल टू एक्स का power sine x plus sine x sine x का पावर में x है।
या फिर इसे हम लेकर के चलते हैं कि माना ये y1 one plus y two है, तो y1 one equal to x का पावर साइन x और y2 equal to sine x का पावर x। फलन के घात में फलन है, यहाँ पर भी फलन के घात में फलन है। लघुगणकीय अवकलन का अनुप्रयोग करेंगे और दोनों पक्षों में पहले हम लॉग लगा देंगे। तो log y1 equal to log of x का पावर साइन x, इसे सॉल्व करेंगे, ये जो फलन घात में वो पहले आ जाएगा, ये आएगा sine x into log x। अब दोनों पक्षों का अवकलन हम x के सापेक्ष कर सकते हैं, तो log y1 का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई वाई वन और y1 का अवकलन d y one by d x equal to, पहले फलन को एज it is रहने देते हैं, दूसरे फलन का हम अवकलन करते हैं, फिर दूसरे फलन को एज it is रखते हैं और पहले फलन का अवकलन करते हैं। ये है साइन एक्स, लॉग एक्स का अवकलन वन बाई एक्स, ये लॉग एक्स साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स, और ये मान है one by y one d y one by d x का। तो यहाँ से यदि हम चाहें तो d y one by d x का मान ज्ञात कर सकते हैं, वाई वन का मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा और वाई वन का मान है ये x का पावर साइन एक्स, तो x का power sine x into this term, this is sine x upon x plus log x into cos x. मान लेते हैं कि ये समीकरण, समीकरण एक, समीकरण दो। अब y2 वाला जो फलन है y2 two equal to sine x का पावर x, इसमें हम लघुगणकीय अवकलन का उपयोग करेंगे। तो इसको सरल करने के लिए या इसका अवकलन करने के लिए दोनों पक्षों में हम लॉग अप्लाई कर देते हैं। तो log y two equal to log sine x का पावर x, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा log y two equal to x, घात में जो है वो सामने आ जाएगा, और फिर log of sine x। दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर log y2 का अवकलन पहला तो one by log y two, फिर y2 का अवकलन तो d y two by d x. फिर पहला फलन हम एज it is लिखेंगे, दूसरे फलन का अवकलन करेंगे, फिर दूसरा फलन एज it is होगा, पहले फलन का अवकलन करेंगे। ये है x, log का अवकलन होता है वन बाई एक्स, तो log x के स्थान पर x के स्थान पर sin x है, तो ये आपको मिल जाएगा वन बाई साइन एक्स, और sin x के स्थान पर sin x है, इसकी वजह से उसका अवकलन करके हम इसमें गुणा करेंगे।
और ये आपको मिल रहा है log of sine x d x by d x one मिल जाएगा। साइन एक्स का अवकलन, साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स, तो यहाँ से ये हमें कॉस एक्स मिल जाएगा। X into cos x divided by sine x plus log of sine x. इसे सॉल्व करेंगे तो कॉट एक्स मिल जाएगा। वन बाई वाई टू ये into d y two by d x. तो यहाँ से हम d y two by d x equal to लिख सकते हैं y two into this function, x into ये है कॉट एक्स और plus log of sine x. मान करके चलते हैं कि समीकरण तीन है। हमें जो फलन दिया गया था उसका अवकलन यदि हमें लिखना हो d y by d x, तो इसे हम लिखेंगे d y one by d x plus d y two by d x. अब डी वाई वन के जो मान हमें प्राप्त हुआ था उसे हम रख देते हैं। ये है डी वाई वन का मान, एक्स का power sine x into sine x upon x plus log x into cos x. फिर डी वाई टू, इसका मान है वाई टू, वाई टू का मान हमने माना था, ये साइन एक्स का पावर एक्स को हमने वाई टू माना था, तो ये आपको मिल जाएगा साइन एक्स का पावर एक्स और फिर this term this is x cot x plus log sine x. तो ये वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला फलन हमें दिया गया है साइन एक्स का power x plus sine inverse root x. तो यह मान करके चलते हैं कि माना y equal to sine x का power x plus sine inverse x, ये y1 plus y two के बराबर है। यह मान करके हम चल रहे हैं और हमें इस फलन का अवकलन x के सापेक्ष ज्ञात करना है। तो y1 equal to sine x का पावर x, थोड़ी देर पहले इस प्रश्न को हमने, इस भाग को हमने हल किया था, दोनों पक्षों में लॉग अप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा log y equal to log sine x whole power x, तो ये x सामने आ जाएगा और फिर log of sine x, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे x के सापेक्ष तो log y1 का वन बाई वाई वन और फिर d y one by d x equal to, पहले फलन को हम एज it is रखने रहने देते हैं और दूसरे फलन का अवकलन लिखते हैं, और फिर दूसरे फलन को हम एज it is रहने देते हैं और पहले फलन का अवकलन लिखते हैं। तो इस प्रकार यहाँ से आपको मिल जाएगा d y one by d x equal to y one into this term, तो ये x log x का अवकलन वन बाई एक्स और x के स्थान पर यहाँ पर साइन एक्स, ये साइन एक्स और फिर x के स्थान पर साइन एक्स है, इस वजह से इसका साइन एक्स का अवकलन करके हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे और ये है log sin x और dx by dx that is one.
तो ये d y one by d x, y one का मान यहाँ से रख देते हैं साइन एक्स का पावर एक्स, तो ये sine x power x, sine x का अवकलन करेंगे मिल जाएगा cos x, cos x by sine x cot x, तो ये आपको मिल रहा है x cot x plus log of sine x. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। अब जो y2 है उसे लेकर के सरल करते हैं, y2 equal to sine inverse root x, इसे हम डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं और d y two by d x sine inverse root x, sine inverse x का अवकलन होता है one upon square root over one minus x square, one upon square root over one minus x square, और एक्स के स्थान पर है रूट एक्स, तो ये रूट एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन चूंकि एक्स के स्थान पर रूट एक्स है तो इसके अवकलन कर देंगे और इसे हम गुणा करेंगे, तो ये आपको मिल जाएगा one upon square root over one minus x, और रूट एक्स का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one by two root x. तो इस प्रकार हमें मिल चुका है d y two by d x that is equal to one by two root x into root में है ये वन बाई एक्स। मान लेते हैं कि समीकरण दो है। तो हमें ज्ञात करना है d y by d x, तो इसे लिखा जा सकता है d y one by d x plus d y two by d x. समीकरण एक और दो को जोड़ देंगे तो ये आपको मिल जाएगा साइन एक्स का power x into x cot x plus log sine x, और फिर ये ये वाला पद, तो ये one by two root x into root one minus x. तो ये दिए गए फलन का अवकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला फलन दिया गया है टेन एक्स, इसका पावर है sine x plus sine x और इसका पावर है टेन एक्स। इस फलन का हमें अवकलन ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो हम यह मान करके चलते हैं कि ये जो फलन है ये y equal to y one plus y two के फॉर्म पर है, अर्थात ये कि ये जो टेन एक्स का पावर साइन एक्स है ये वाई वन है और साइन एक्स का पावर जो टेन एक्स है ये वाई टू के बराबर है। तो y one equal to y one equal to tan x का पावर है साइन एक्स। लघुगणकीय अवकलन का अनुप्रयोग करेंगे और दोनों पक्षों में हम लॉग पहले अप्लाई करेंगे। तो log y one equal to log tan x, tan x और ये पावर में है साइन एक्स। सॉल्व करेंगे तो ये साइन एक्स जो है जो वो इस पद के सामने आ जाएगा, तो ये आ जाएगा sine x into log of tan x. अब log y1 equal to sine x into log tan x, दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करेंगे तो log y का हो जाता है वन बाई वाई और y1 का तो d y one by d x equal to, पहला फलन हम एज it is रहने देते हैं, दूसरे फलन का अवकलन लिखते हैं और फिर दूसरे फलन को एज it is रखते हैं और पहले फलन का अवकलन लिखते हैं। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा साइन एक्स, लॉग एक्स का होता है वन बाई एक्स, तो यहाँ पर एक्स के स्थान पर है टेन एक्स। अब फिर d by d x of लिखेंगे टेन एक्स, क्योंकि एक्स के स्थान पर है टेन एक्स। फिर ये पद है log tan x sine x का अवकलन आपको मिल जाएगा कॉस एक्स। ये हमें हमें जो मान प्राप्त हो रहा था ये one by y one d y one by d x का था। अब हम वाई वन को उधर गुणा कर देते हैं तो हमें d y one by d x मिल जाएगा, ये वाई वन इंटू ये है साइन एक्स अपॉन में है टेन एक्स और टेन एक्स का अवकलन sec square x plus log of tan x into cos x. इसे चाहें तो और सरल कर सकते हैं। D y one by d x equal to y one, y one का मान है टेन एक्स का पावर साइन एक्स, टेन को साइन और कॉस के फॉर्म में कन्वर्ट कर दीजिए, ये टेन एक्स है तो ये sine x upon cos x, तो कॉस एक्स न्यूमरेटर में चला जाएगा। सेक स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं one upon cos square x plus cos x into log of tan x. Solve करने पर हमें मिल जाएगा टेन एक्स का power sine x, sine x sine x cancel, यहाँ से कॉस एक्स और यहाँ से एक कॉस एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा वन अपॉन कॉस एक्स और वन अपॉन कॉस एक्स को हम लिख सकते हैं सेक एक्स इंटू ये प्लस है into plus cos x into log of tan x. ये d y one by d x का मान हमें प्राप्त हुआ। मान लेते हैं कि ये समीकरण एक है। अब दूसरा जो y two equal to sine x का पावर टेन एक्स था, दोनों पक्षों पर लॉग अप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा log y two equal to, अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, टेन जो है वो सामने आ जाएगा, टेन एक्स और फिर लॉग साइन एक्स। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो वन बाई वाई टू का मिल जाएगा वन बाई वाई टू और फिर वाई टू का अवकलन d y two by d x equal to, पहले फलन को हम एज it is रहने देते हैं, दूसरे फलन का अवकलन करते हैं, फिर दूसरे फलन को एज it is रखते हैं, पहले फलन का अवकलन करते हैं। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा वाई टू का उधर गुणा कर देते हैं क्योंकि हमें d y two by d x चाहिए है, ये y two into tan x Log sine x, sine x log log x का होता है वन बाई एक्स, तो यहाँ पर x के स्थान पर है साइन x, और फिर साइन x का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा cos x plus ये है log sine x, tan x का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। इसे भी सरल करना चाहें तो साइन और कॉस के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर देखिए cos x upon sine x ये आपको मिल जाएगा कॉट एक्स, टेन एक्स और कॉट एक्स मल्टीप्लाई करके वन मिल जाएगा। तो ये वाई टू, वाई टू का मान हम रख देते हैं, ये मिल जाएगा साइन एक्स का पावर टेन एक्स। अब ये पद ये one plus sec square x को हम पहले लिख लेते हैं और फिर लॉग ऑफ साइन एक्स, ये मान करके चलते हैं कि समीकरण दो है। अब यदि हमें d y by d x लिखने के लिए कहा जाए तो हम लिखेंगे d y one by d x plus और d y two by d x. Y one का मान टेन एक्स का power sine x into sec x plus cos x into log of tan x, और इसके बाद में ये दूसरा पद वाई टू का मान है साइन एक्स का power tan x into one plus sec square x log of sine x, और यही वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था।